नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी इसके ऊपर हम कह सकते हैं कि रही है, बहुत ज़्यादा विवाद इसके ऊपर रहे हैं, लड़ाई हुई है, प्रोटेस्ट हुए हैं। SYL यानी सतलज-यमुना लिंक नहर प्रोजेक्ट के बारे में Punjab और Haryana के बीच में काफ़ी ज़्यादा ये विवादास्पद विषय रहा है। क्यों अब तक इसको निपटाया नहीं गया है, इस डिस्प्यूट को अभी तक ख़त्म क्यों नहीं कर पाई हैं सरकारें, चाहे वो Haryana सरकार हो चाहे Punjab सरकार हो या फिर सेंटर जो मध्यस्थता करने की कोशिश कर रही है, क्यों अभी तक ये जो विवाद है वो चलता आ रहा है। 1966 से आप समझ सकते हैं कि विवाद स्टार्ट हुआ था, तब से अब तक चलता ही आ रहा है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा आपको, वहां से इस वीडियो की पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। देखिए, Haryana सरकार ने कहा है अपनी विधानसभा में, उन्होंने एक रिजोल्यूशन पास किया है और उस रिजोल्यूशन में कहा गया है कि जो ये जो सतलज-यमुना लिंक जो प्रोजेक्ट है, जिसके थ्रू एक नहर बनाने का काम है, उसको जल्दी से जल्दी पूरा करवाया जाए, ये प्रस्ताव जो है इन्होंने पास कर दिया है। क्लियर। अब इसके पूरे हो जाने से क्या होना है, देखिए इसके पूरे हो जाने से Haryana और Punjab के बीच यहाँ पर क्या होगा, जो रावी और जो ब्यास नदी है इनके पानी को यहाँ पर शेयर किया जाएगा अगर ये लिंक, ये जो नहर है ये अगर बन जाती है। देखिए यहाँ पर जो ये है सतलज-यमुना लिंक जो नहर है वो 214 किलोमीटर एक लंबी नहर है और Haryana अपने राज्य में बनाएगा और Punjab अपने राज्य में ये लिंक, ये जो नहर बनाएगा। Haryana ने अपना काम तो कर लिया कि भैया मेरी तरफ से तो बन गई है, लेकिन Punjab की तरफ से ये नहर अभी तक नहीं बन पाई है क्योंकि प्रोटेस्ट हो गए थे। 1982 की बात है, वहां पर बहुत ज़्यादा दंगे भड़के थे, हत्याएं हो गई थी, इसलिए प्रोजेक्ट वहीं रोक दिया गया था। ठीक है, तो 214 किलोमीटर एक लंबी नहर है जिसमें क्या होगा कि सतलज और यमुना नदियों को, सतलज और यमुना नदियों को जो जोड़ती है। एक्चुअल में आ, क्या हुआ था कि 1960 के अंदर जो एक समझौता हुआ था, इंडस Indus Water Treaty हम कह सकते हैं कि Indus Water Treaty जो भारत और पाकिस्तान में हुआ था, जिसमें क्या था कि चेनाब, झेलम और इंडस ये जो नदियां हैं, यानी CJI, chief justice of India, यानी कि ये जो CJI है, इन नदियों का पानी जो Punjab सो पाकिस्तान को देने की बात की गई थी। लेकिन जो बाकी जो तीन नदियां बच गई, सतलज, ब्यास और रावी, इन नदियों का पानी जो है वो भारत को ही देने की बात थी यहाँ पर इस समझौते के तहत। अब इसमें जो था ये पूरा का पूरा जो पानी है, यानी इस नदी में बह रहा है, इन नदियों में बह रहा है, वो पूरा पानी जो है भारत यूज करेगा। भारत ने बहुत सारे यहाँ पर डैम भी बनाए, बहुत सारे प्रोजेक्ट भी चलाए, जिसके चलते क्या है कि ये पानी जो है वो भी भारत पूर्ण रूप से यूज नहीं कर पा रहा था। तो यहाँ कहीं ना कहीं ये प्रोजेक्ट बनाया गया कि एक नहर बना दी जाए, सतलज-यमुना लिंक, यानी कि जहाँ पर ये जो नहर जो है वो सतलज को यमुना से कनेक्ट कर देगी। यमुना वो नदी जो है, ये रही जो आप देखेंगे, जो यमुना वो नदी जो है वो गंगा में जाके मिलती है प्रयागराज में, जहाँ पर प्रयागराज में जहाँ यहाँ पे मिलती है। तो यहाँ पर इस नहर से क्या होगा कि ये जो पानी है सतलज के अंदर जो हम यूज़ नहीं कर पा रहे हैं उस पानी को यमुना में रखा जाएगा, जिसके कारण हम ये पानी पूर्ण रूप से यूटिलाइज कर ली जाएगी। तो ये बात हुई थी 1960 के दौरान, ये बात होती है। अब क्या होता है कि आप यहाँ पे देखेंगे 1955 के अंदर, ये ब्रीफ हिस्ट्री अगर आप देखें, अरे कहाँ गए भैया, हाँ, 1955 के अंदर क्या था, एक इंटरस्टेट मीटिंग होती है जहां पर यह बताया गया कि जो रावी और ब्यास के अंदर जो टोटल पानी है वो 15.85 मिलियन एकड़ फीट है, MAF है, और इसको जो है वो डिवाइड कर दिया गया था राजस्थान के अंदर, और जब अनडिवाइडेड Punjab था उसमें और जम्मू कश्मीर के अंदर वहां पर ये डिवाइड कर दिया गया था। खैर इनको हम बहुत बारीकी से अभी डिस्कस करेंगे एक एक करके, क्योंकि यहाँ पर आपको शायद इतना क्लियर ना हो पाए। ये आपके सामने जो है वो टाइमलाइन दी गई है SYL को, इसको ही हम देखने वाले हैं। देखिए अगर हम बात करें इसके बैकग्राउंड की, तो 1960 के अंदर जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि इस विवाद की उत्पत्ति वहीं से हो गई थी कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो सिंधु जल संधि हुई थी उसमें रावी, ब्यास और सतलज को यहाँ पर एक तरीके से मुफ्त और अप्रबंधित उपयोग अनुमति दी गई थी। इसका मतलब है कि पूर्ण रूप से भारत इसको यूज करेगा। 1966 के अंदर Punjab Haryana जो है वहाँ पर वो बनता है और Punjab के द्वारा वहाँ पर कहा जाता है कि या फिर कहें कि वहाँ पर एक समस्या जो उभर कर आती है पानी को लेकर, तो वहाँ एक सतलज ये जो प्रोजेक्ट है वो बनाया जाएगा, यानी सतलज-यमुना लिंक प्रोजेक्ट यहाँ पर बनाया जाएगा। ये बात निकल कर सामने आती है कि Haryana को यहाँ पर पानी देने की बात होती है। तो सतलज और उसकी सहायक जो नदी है ब्यास नदी, यहाँ पर जो है जल का हिस्सा Haryana को देने की देने के लिए सतलज से सतलज को यमुना से जोड़ने वाली एक नहर जिसको SYL योजना बनाई गई थी। Punjab ने ये कहते हुए Haryana के साथ अपने पानी को शेयर करने से मना कर दिया था, क्योंकि इन्होंने कहा था कि रिपेरियन जो है वो डॉक्ट्रिन आता है यहाँ पे, रिपेरियन प्रिंसिपल। इसका मतलब होता है कि जिस क्षेत्र में से, जिस राज्य में से या जिस देश में से न, जो पानी जो नदी गुजर रही है उसका पानी जो है वो उसी राज्य के द्वारा या उसी देश के द्वारा जो है वो उसका अधिकार होता है, तो वो ही यूज़ करेंगे वहाँ पर। तो उन्होंने कहा कि हम नहीं देंगे। ये बात थी 1966 के अंदर वहाँ पर। अभी जो विवाद अगर आप आज की डेट में देखेंगे 2022 के अंदर आप अगर आप विवाद की बात देखें तो इनकी जो डेफिनेशन है वो बदल गई है कि हम पानी क्यों नहीं देना चाहते। उन्होंने तब यहाँ पर रिपेरियन प्रिंसिपल को बता दिया था कि हमारे राज्य के अंदर से ये नदी गुजर रही है इसलिए हम नहीं देंगे क्योंकि हमारा अधिकार इसके ऊपर आता है। अब यहाँ पर 1981 के अंदर क्या था कि दोनों राज्य जो है पानी को आपस में शेयर करने के लिए सहमत होते हैं। 1982 के अंदर इंदिरा गांधी की जो सरकार थी वहाँ पर उन्होंने क्या किया था, ये एक कपूरी यहाँ पर जो है वो नहर बनाने का काम स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर 214 किलोमीटर जो एक लंबी सतलज लिंक योजना है इसका निर्माण शुरू कर दिया गया था। लेकिन 1982 में राज्य के अंदर आतंकवाद जैसा माहौल बना गया था और इतने ज़्यादा वहाँ पर आंदोलन हुए थे, विरोध हुए थे, प्रोटेस्ट हुए थे, इवन हत्याएं हो गई थी। और ये जो एक इशू है वो नेशनल सिक्योरिटी का मुद्दा बन गया था और इस कारण 1982 में इस प्रोजेक्ट को रोक दिया गया था। यहाँ पर 1885 नहीं है, 1985 है। 1985 में क्या होता है कि जो प्रधानमंत्री राजीव गांधी हैं और जो अकाली दल के जो उस वक्त के अकाली दल के जो प्रमुख संत ने अपने संत ने पानी का आंकलन करने के लिए कि भाई कितना उसके अंदर पानी है नहर के नदी के अंदर, उसके लिए वहाँ पर उन्होंने कहा कि एक ट्रिब्यूनल का गठन किया जाए और वहाँ पर एक ट्रिब्यूनल का गठन भी होता है। उस ट्रिब्यूनल का गठन होता है, उसका नाम होता है, यानी कि यहाँ पर जो न्यायाधीश थे वी बालकृष्ण एराडी, इनकी अध्यक्षता के अंदर एक ट्रिब्यूनल का गठन भी होता है और इस ट्रिब्यूनल को कहा गया था, एक मिनट यहाँ पर नाम था आ, क्या गया, अध्यक्षता के ट्रिब्यूनल की स्थापना की गई थी इसे, अच्छा इराडी ट्रिब्यूनल, इराडी ट्रिब्यूनल इसको कहा गया था। अब यहाँ पर जो है वर्ष 1987 में ट्रिब्यूनल ने Punjab और Haryana को जो है वो पानी देने के लिए कहा था कि पाँच एम एफ यानी पाँच एम ए एफ, पाँच एम ए एफ जो है वो Punjab यूज़ करेगा और three point eight three M A F जो है वो Haryana यूज़ करेगा। 1987 में ये बात हो जाती है। देखिए 1966 में रिपेरियन प्रिंसिपल का सिद्धांत देते हुए उन्होंने मना कर दिया था। 1982 में बात हुई लेकिन दंगे भड़क गए जिसके कारण नेशनल इशू हुआ, बंद कर दिया गया। 1985 में बात आगे बढ़ती है, एक ट्रिब्यूनल की गठन किया जाता है, इराडी ट्रिब्यूनल जिसको कहते हैं, और इराडी ट्रिब्यूनल ने 1987 में कहा कि Punjab को आप पाँच ए एम, पाँच एम ए एफ और Haryana को जो है वो three point eight three M A F की जो है वो पानी की देने की बात की गई थी। क्लियर। अब ये जो मैंने आप लोगों को बता दी, नाइनटीन नाइनटीन नाइंटी सिक्स में ये बात आगे नहीं बढ़ी, इतनी बात हो गई थी। 1986 में Haryana ने सोचा कि यार ये बात आगे नहीं बढ़ रही है, तो उन्होंने कहा कि SYL का काम पूरा करना है, तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा डाला। सुप्रीम कोर्ट को कहा कि आप Punjab को बोलिए कि वो अपना काम पूरा करे, जो बातें बोली गई थी उसको पूरा करें। क्या हुआ, 2002 और 2004 में सर्वोच्च न्यायालय ने Punjab को कहा कि आप जो है वो SYL का काम पूरा कर लीजिए, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दे दिए। 2004 में Punjab विधानसभा ने क्या किया, जो Punjab टर्मिनल ऑफ एग्रीमेंट अधिनियम, यानी कि इन्होंने जो एग्रीमेंट हुआ था, आप सोचिए जो एग्रीमेंट हुआ था 1966 के दौरान जो एग्रीमेंट होता था SYL को, उन्होंने कहा कि भैया हम इस एग्रीमेंट को ही रद्द कर रहे हैं, उन्होंने इसको रद्द कर दिया और इसके माध्यम से जो जल जो यहाँ पर यानी जो पानी जो है वो डिस्ट्रीब्यूट जो समझौता था उनको उसको ही समाप्त कर दिया। अब इसको लेकर नाइन 2016 में सर्वोच्च न्यायालय ने 2004 का जो अधिनियम था ये वैधानिक है, यानी इसकी कॉन्स्टिट्यूशनलिटी है, ये सही किया या गलत किया, इसके लिए एक जांच शुरू होती है। वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि ये जो Punjab ने Punjab नदियों के जल को जो साझा करने वाले अपने वादे से जो पीछे हट गए वो सही नहीं है और इसको कहा है कि आप हट नहीं सकते और इसे अमान्य घोषित कर दिया गया। ये 2016 में हो गया यहाँ पर इशू। 2020 में आते हैं। 2020 में सर्वोच्च न्यायालय ने फिर कहा दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों को कि आप SYL जो नहर है उस मुद्दे को आप पॉलिटिकल हायर लेवल के ऊपर इसको आप सुलझाइए और इवन सेंटर जो है यहाँ पर मध्यस्थता करेगी। देखिए अब आप सोचे कि सेंटर क्यों नहीं कर देती इस चीज़ को। देखिए नदी, ये जो पानी का जो विषय है वो राज्य सूची के अंदर आता है, यानी कि इसके ऊपर राज्य सरकार कानून बना सकती है।
सेंटर नहीं बना सकती। इसलिए और यहाँ पर दो राज्यों के बीच में अगर पानी का विवाद है, यानी इंटरस्टेट जो विवाद आता है नदी को लेकर, वो जो है वो यूनियन का विषय यानी कंकरेंट यानी संघ सूची का विषय है। संघ सूची में यानी केंद्र सरकार कानून बना सकती है, इवन राज्य भी बना सकती है, लेकिन अगर दोनों ही कानून बनाते तो केंद्र का कानून लागू होता है वहां पर। तो ये हो गया हमारे सामने। अब Punjab सरकार ने जल की उपलब्धता के, देखिए आज आ गए हम 2020 के अंदर। अब Punjab ने कहा कि जल की उपलब्धता के नए समयबद्ध आंकलन हेतु एक न्यायाधिकरण यानी एक नए ट्रिब्यूनल की मांग कर ली उन्होंने कि आप एक बार दोबारा से ट्रिब्यूनल बनाइए, क्योंकि 1981 के अकॉर्डिंग बात करें तो जो रावी ब्यास की जो जल है वहां पर 17.17 MF था, वो घटकर 2013 में 13.38 MF हो गया है। तो एक हमें एक नए ट्रिब्यूनल की जरूरत है, तो जो दोबारा से एक्सेस करेगा और दोबारा से आवंटन करेगा और ये प्रक्रिया फिर से चलेगी, क्योंकि पानी नहीं जाने वाला है, सीधी सी बात है, इनका कहने का मतलब है। आप बात कर लीजिए 1966 के अंदर आप बात करें, 1982 के अंदर आकर आप बात करें, वहां पर भी तो ट्रिब्यूनल बना था। 1966 में रिपेरियन प्रिंसिपल आ गया था, 1982 में दंगे छिड़ गए थे। तो यहाँ पर जो है वो कहीं ना कहीं ये इशू चलता ही आ रहा है और कोई भी इसको सुलझा नहीं रहा है। अभी आपको बताऊंगा कि Punjab अब क्या कह रहा है कि अगर हमने पानी दे दिया तो हमारे स्टेट के अंदर क्या दिक्कत आ जाएगी। क्लियर। तो ये डिस्प्यूट सेटलिंग मैकेनिज्म हो गया, जहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल अगर आप प्रोविजन की बात करें तो एंट्री नंबर 17 होती है, स्टेट लिस्ट के अंदर आती है, जिसके अंदर जो इरिगेशन है, जो वाटर है, जो कैनाल है, वो स्टेट लिस्ट का हिस्सा है, यानी कि वहां पर जो है वो स्टेट ही कानून बना सकती है। और यहाँ पर inter state river dispute act है 1956, जिसमें क्या होता है, एक ट्रिब्यूनल की स्थापना की जाती है। अगर दो स्टेट आपस में बैठकर इशू को सही ढंग से सुलझा नहीं पा रहे हैं तो यहाँ पर इस इसके तहत जो है वो इस इशू को सुलझाया जाता है। एक आर्टिकल 262 भी आपको ध्यान रखना है, जिसके तहत जो है वो गवर्नमेंट यानी पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो कानून बना सकती है इस मैटर में, इंटर स्टेट डिस्प्यूट के अंदर, वाटर डिस्प्यूट के अंदर। और वहां पर सुप्रीम कोर्ट की भी काफी ज्यादा पावर है। क्लियर। अब Punjab Haryana के राज्य के तर्क सुन लीजिए। Punjab ने कहा कि देखिए 2029 में क्या होगा कि Punjab के कई क्षेत्रों में जल बहुत खत्म होने वाले, यानी खत्म समाप्त हो जाएगा वहां पर। अब वहां जो है सिंचाई के लिए पहले ही राज्य ने अपने जो जो भूजल है यानी जो जमीन से जो जल निकाला जाता है उसका इतना ज़्यादा उन्होंने दोहन कर लिया है कि वहां पर अब पानी खत्म होने की नौबत हो गई है। क्योंकि यहाँ पर पानी खत्म अगर आप देखें तो गेहूं और धान, सबसे ज़्यादा जो पानी है वो इस धान की वजह से खत्म हुआ है, यानी जो चावल है इसकी खेती की वजह से। क्योंकि अगर आप राज्य देखें Punjab का तो वो कोई ऐसा राज्य नहीं है जो समुद्र से टच होता हुआ वो मिले आपको। वहाँ पर जो खेती है वो एक तरीके से की इसलिए जाती है क्योंकि उसमें जो है वो पानी ऊपर नहरों से आ रहा है। अब नहरों से आ रहा है इसलिए पानी है वहाँ पर। धान कृषि, धान की खेती करने वाला क्षेत्र है ही नहीं वहाँ पर। धान की खेती इसलिए होने लगी क्योंकि एक तरीके से नदियों का पानी ज़्यादा था, इसलिए धान करने लगे, धान की खेती होने लगी। अब धान की खेती के कारण इतना ज़्यादा पानी का दोहन हुआ वहाँ पर, या फिर और भी फसलें थी, इतना ज़्यादा दोहन हुआ कि जो भूमिगत जो पानी है, जो ग्राउंड वाटर है, वो खत्म होने के कगार पर पहुँच चुका है। और Punjab ने कहा, केंद्र सरकार को कहा कि देखिए हम आपको हर साल सत्तर हजार करोड़ रुपए का अन्न भंडार उपलब्ध कराते हैं और राज्य ने लगभग 79% क्षेत्र का पानी अत्यधिक जो है, यानी 80% पानी अगर आप माने तो 20% पानी ही बचा इनके पास। कहा है कि अस्सी, अस्सी परसेंट पानी का हम दोहन कर चुके हैं, यानी खत्म कर चुके हैं। ऐसे में Punjab का कहना है कि अगर हम किसी और राज्य के साथ पानी को साझा करते हैं तो हमारे राज्य में पानी जो है वो उसकी किल्लत हो जाएगी, खेती नहीं कर पाएंगे। ये अब उन 2020 के अंदर इन्होंने बात ये बोली गई है यहाँ पर, यानी कि अब हाल के टाइम में ये बात बोली गई है 2020 में, क्या तो कुछ टाइम पहले बात बोली गई थी। Haryana का कहना है कि देखिए राज्य में जो सिंचाई के लिए जो उपलब्ध पानी है वो मतलब हम वो, वो कठिन होता जा रहा है। इवन Haryana के अगर आप दक्षिण में बात करें, Haryana के दक्षिण हिस्सों में बात करें तो वहाँ पर जो है वो पानी की समस्या, पीने की पानी की समस्या आ गई है, जहाँ पर जो भूजल है यानी ग्राउंड वाटर है वो 1700 फीट तक कम हो गया है। और इवन अगर बात करें Haryana केंद्रीय खाद्य पूल यानी सेंट्रल फूड पूल के अंदर अपना योगदान का हवाला देते हुए कहता है कि हमें जो एक ट्रिब्यूनल के द्वारा जो पानी देने की बात की गई थी उसका उचित हिस्सा हमें नहीं मिल पा रहा है, हम उससे वंचित हो रहे हैं, तो कृपया करके हमें वो, तो, वो पानी तो दीजिए। तो ये Haryana का तर्क हो गया। अब बात करें सतलज यमुना में सतलज नदी के बारे में, क्योंकि एग्जाम में ये पूछ लिए जाते हैं। देखिए सतलज नदी का पुराना नाम क्या था? जराद्रोस था, यानी जो पुरानी यूनानी नेम जो होता है वो जराद्रोस। अब यहाँ पर चतुर्थी या चतुर्थी जो संस्कृत नेम है वहां से इसको नाम मिला है। यह सिंधु जो है, यह सिंधु की पांच नदियों में जो पांच सहायक नदी है उसमें सबसे लंबी नदी है, जो Punjab को अपना नाम देती है। यानी कि जो Punjab जो है पांच नदियों का जिसमें जाना जाता है ना कि Punjab यानी पांच नदियां, जैसे झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलुज सिंधु की प्रमुख सहायक नदियां हो जाती हैं यहाँ पर। क्लियर। अब इसका उद्गम अगर हम बात करें कि कहाँ से निकलती है तो नॉर्थ स्लोप, हिमालय के नॉर्थ स्लोप से निकलती है, जो तिब्बत, तिब्बत के एक लांगदा, लांगा झील, लंगा झील, लंगा झील यानी कि लंगा झील से ये निकलती है। और सर्वप्रथम ये हिमाचल प्रदेश में एंट्री करती है, फिर उसके बाद हिमालय की घाटियों से बहती हुई उत्तर पश्चिम की ओर तथा बाद में पश्चिम और दक्षिण पश्चिम की ओर बहते हुए यह नगल में, नगल में Punjab के मैदानी भाग में एंट्री करने लग जाती है। अब यहाँ पर एक विस्तृत चैनल है यानी वाइड चैनल है इसका, उसके माध्यम से दक्षिण पश्चिम की ओर बढ़ते हुए ब्यास नदी में मिल जाती है और पाकिस्तान में ये एंट्री करने से पहले भारत पाकिस्तान की सीमा पर पिचास सिक्सटी फाइव किलोमीटर की एक प्रवाहित होती है और इस प्रकार अंततः बहलावपुर में पश्चिम में चिनाब नदी से में शामिल होने के साथ साथ 220 मील की दूरी ये तय करती है। सतलज नदी जो है वो पाकिस्तान में प्रवेश करने से पहले फिरोजपुर जिले के हरिके में, हरिके में ब्यास नदी से मिलती है। तो ये आपको पूछ लिया जाता है कि ये एंट्री करने से पहले यानी पाकिस्तान में एंट्री करने से पहले कौन से जिले के अंदर मतलब कि ये जाके मिलती है।
अब यहाँ पर आते हैं संयुक्त नदियों का, संयुक्त नदियाँ तब पंचनाद बनाती हैं, जो पांच नदियों और सिंध नदी के बीच की कड़ी है। लाहौरी चरण एक जल विद्युत परियोजना जो हिमाचल प्रदेश के शिमला और कुल्लू जिलों में सतलज नदी पर ही स्थित है। ये पूछ लिया जाता है कि कौन सी परियोजना इसके ऊपर बनाई गई है, तो ये चीज़ों आपके ध्यान रखनी है। अब बात करें यमुना नदी की, इसका अगर हम बात करें सोर्स, यह गंगा नदी की एक प्रमुख सहायक नदी है जो उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले से, उत्तरकाशी जिले में समुद्र तल से जो लगभग 6387 मीटर की जो ऊंचाई पर है, निम्न यानी जो लोअर हिमालय है वहां पर मसूरी रेंज से बंदरपुंछ की चोटियों से यमुनोत्री ग्लेशियर से ये निकलती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को ध्यान रखना। मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको पीडीएफ मिल जाएंगी, ये आपको याद रखनी है कि कहाँ से यमुना नदी निकलती है। अब ये बेसिन अगर बताऊँ तो मैं इसका, यह उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, Haryana, दिल्ली से होकर ये प्रयागराज में उत्तर प्रदेश में जाकर मिल जाती है, जहाँ पर कुंभ मेला आयोजित किया जाता है। एक पूछा जाता है कि Haryana जो यमुना नदी है वो ये आप उत्तर प्रदेश में कहाँ पर कौन से राज्य में जाके मिलती है और वहाँ पर कौन सा मेला आयोजित किया जाता है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। इसकी लंबाई जो है वो 1376 किलोमीटर है और इसके ऊपर कुछ महत्वपूर्ण बांध है। देखिए बांध तो बहुत सारे हैं लेकिन कुछ महत्वपूर्ण है जो आपको ध्यान रखने हैं। एक ताजेवाला बैराज बांध हो गया, एक लखवाड़ी, लखवाड़ी व्यासी बांध हो गया उत्तराखंड का। और इसकी जो महत्वपूर्ण सहायक नदी है, यमुना की जो सहायक नदी है, चंबल है, सिंध है, बेतवा है और केन है। बहुत इंपॉर्टेंट नदी है ये, आपको ध्यान रखनी है। चंबल, सिंध, बेतवा, केन जो यमुना की सहायक नदी है। और यमुना किसकी सहायक नदी है? वो गंगा की सहायक नदी है। क्लियर। अब आगे चलते हैं, आगे की राह क्या हो सकती है, कैसे इस जो मामला है, जो विवाद है, इसको कैसे सुलझाया जा सकता है। यहाँ पर बात देखो कहा गया है कि एक ट्रिब्यूनल की फिर से स्थापना करनी होगी। सर्वोच्च न्यायालय ने एक अपीलीय क्षेत्राधिकार के साथ साथ एक स्थायी न्यायाधिकरण की स्थापित करके जल विवादों को हल करने का या फिर उसको बैलेंस करना किया जा सकता है। और यहाँ पर कहा गया है कि आर्टिकल थ्री टू हंड्रेड सिक्सटी टू के अंदर संशोधन किया जाना चाहिए, जिसमें क्या है कि अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम में संशोधन एवं समान रूप से इसका कार्यान्वयन किया होना चाहिए। मतलब कि इसके अंदर संशोधन करके जल नेट जल बंटवारे को यहाँ पर किया जा सकता है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा एक विवादास्पद इशू है। Punjab सरकार ऑब्वियसली यहाँ पर, Punjab ये कहें कि ये पानी देने से मना इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर पानी जो है वो इन लोगों को बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। यहाँ पर ऑब्वियसली Haryana को भी अपना एक शेयर चाहिए होता है। खैर देखते हैं कि आने वाले टाइम में ये इशू कैसे रिजॉल्व होता है या फिर नई नई चीज़ें हमारे सामने आती हैं कि वही चीज़ें कि आ, हमारे सामने अब दो हज़ार उनतीस आ गया, पानी की कमी हो गया, इसलिए हम नहीं देने वाले हैं। तो बहुत सारे इशू यहाँ पर सामने आने वाले हैं। खैर आज की वीडियो में से इतना ही था। उम्मीद करता हूँ कि ये पूरा कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। पीडीएफ के लिए फिर से बता दूं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जहाँ से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। लाइक करें चैनल को, और सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें वीडियो को अगर आपको वीडियो पसंद आई है, और साथ ही साथ शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को, क्योंकि आपके शेयर करने से, सब्सक्राइब करने से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video.